लेकिन इस चुनाव का जो दूसरा सबसे बड़ा सबक है वो है कांग्रेस पार्टी के लिए। चुनाव कैसे हारें ये आप राहुल गांधी से सीखिए। उनकी कमेंट्री आपको क्या याद है आप बताएं। आपको क्या याद है कि उन्होंने यहाँ की जनता से क्या वादा किया, ये आप सोच करके देखिए। एक मुद्दा जो कि सोशल मीडिया पर ट्रोल का मुद्दा था, तो जब लीडर ऑफ अपोजिशन अपने को ट्रोल बना ले, सिंगल मुद्दा पार्टी बना ले, पूरा मीडिया में उसकी सेंसेशन के कारण डोमिनेट करना चाहे और सोचे कि महाराष्ट्र में वो अच्छा कर लेगा, इससे बड़ा सबक नहीं हो सकता जो महाराष्ट्र ने सिखाया है। और वो ये है कि विदर्भ जो उनका गढ़ होता था, जहां संघ का मुख्यालय है, संघ कभी भी और बीजेपी कभी भी विदर्भ में ये डोमिनेंस नहीं बना पाई थी जो आज उन्होंने बना लिया है। तो कांग्रेस को हारने की कला इतने शानदार तरीके से आती है, ये इसका दूसरा उदाहरण है। वो झारखंड में भी कोई बहुत अच्छा नहीं कर रहे हैं। इसीलिए कांग्रेस पार्टी को यह सोचना पड़ेगा कि इस प्रकार का लैकलस्टर, स्टैमर करने वाला, हकलाने वाला नेतृत्व ले करके वो कौन सी पॉलिटिक्स कर रहे हैं, उनकी स्ट्रेटजी क्या थी, उनकी टैक्टिक्स क्या थी, और चुनाव में जितना एफर्ट उन्होंने महाराष्ट्र में लगाया, क्या उतना या उससे ज्यादा उन्होंने वायनाड में नहीं लगाया। वायनाड जीता हुआ चुनाव था, पूरा का पूरा कैडर अपने नेता को चेहरा दिखाने के लिए वहां पर बिजी था। इसीलिए मेरा ये मानना है कि महाराष्ट्र में कांग्रेस पार्टी के लिए बहुत बुरी खबर है। ये कांग्रेस के ध्वस्त होने खबर है, ये राहुल गांधी के नेतृत्व के ऑल राउंड फेल्योर का मैसेज है इसमें। और मैं पुराना कांग्रेस बीट रिपोर्टर हूं, इस नाते ये बात बहुत अधिकार के साथ कहना चाहता हूं और पोलाइटली कहना चाहता हूं कि राहुल गांधी जिस पॉलिटिक्स को परस्यू कर रहे हैं, ये पॉलिटिक्स षड्यंत्र की पॉलिटिक्स है, ट्रोल की पॉलिटिक्स है। इस पॉलिटिक्स का इलेक्टोरल कन्वर्जन नहीं है। दरअसल आज तो बीजेपी और संघ का नेतृत्व हो सकता है राहुल गांधी को बहुत बधाई दे रहा हो कि आप जो अडानी अंबानी कर रहे थे, आप सिंगल मुद्दे पर बने रहिए, उसमें आपको वोट नहीं मिल रहे हैं और हम ऐसी हिस्टोरिक लैंडस्लाइड विक्ट्री के साथ आने वाले हैं।